Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो लास्ट वीडियो हमने लोक संगीत का चैप्टर स्टार्ट कर दिया था। तो मैंने आपको जन सामान्य के लोकगीत के बारे में बहुत अच्छे से डिटेल में समझाया था, तो आप लोगों को अच्छे से समझ में भी आया होगा। उसके बाद हम बात करेंगे व्यावसायिक जातियों के लोकगीत के बारे में। देखिए, लोक संगीत की दृष्टि से अगर देखें तो राजस्थान एक समृद्ध प्रदेश है। रस की दृष्टि से यहाँ सबसे ज्यादा संख्या जो है वो श्रृंगार रस के गीतों की है, ठीक है, जिसमें आपको वियोग श्रृंगार का वर्णन जो है बहुत अधिक जो है वो मिलता है। इसके पीछे कारण क्या होता है कि यहाँ के जो पुरुष होते हैं वो जीविकोपार्जन के लिए, व्यापार के लिए जो है परदेश चले जाते हैं, तो इसी वजह से वियोग श्रृंगार का वर्णन जो है इन गीतों में बहुत अधिक देखने को मिलेगा। और उसके बाद कुछ गीत जो हैं वो वीर जो रसात्मक गीत होते हैं वो होते हैं, और कुछ गीत जो हैं वह शांत रस वाले भी होते हैं। तो हम अब बात करेंगे व्यावसायिक जातियों के लोकगीत। तो राजस्थान में कई ऐसी जातियां हुई हैं जिन्होंने संगीत को व्यवसाय के रूप में अपनाया है। तो उनमें कौन सी हैं जातियां? ढोली जाति है, मिरासी जाति है, लंगा जाति है, भाट, राव, जोगी, बैरागी, कालबेलिया और कामड़ जाति। ये ऐसी जातियां हैं जो लोकगीत यानी गाने तो गाती ही हैं, इसके अलावा जो है वो नृत्य भी करती हैं। और क्यों करती हैं? क्योंकि इनका मेन जो मकसद होता है वो पैसा कमाना होता है, ठीक है। तो हम देखते हैं कई बार कि विवाह के अवसर पर जैसे ही हम उस घर में जाते हैं जहां पर शादी है, तो बाहर देखते हैं कि कुछ लोग जो हैं वहां पर एक मंडली जो है वो बैठी हुई है और वो गाने का आयोजन कर रही है अपने वाद्य यंत्र के द्वारा। तो वो एक व्यावसायिक जाति होती है, लेकिन हमें नहीं पता होता है कि वो कौन सा गाना गा रहे हैं। हम ये केवल जानते हैं कि ये राजस्थानी गीत गा रहे हैं, ठीक है। लेकिन वो एक जाति होती है और वो अपने जाति के जो गाने होते हैं वो गा रहे होते हैं, तो हमें वो नहीं पता होता है। तो वही बात है कि कुछ जातियां ऐसी होती हैं जो कि संगीत को व्यवसाय के रूप में अपनाती हैं, उनका मकसद जो है वह पैसा कमाना होता है। तो उन्हीं में से ये जातियां हैं। तो हम जो है वो चैप्टर पढ़ेंगे लोक संगीत के बाद, जिसमें मैं आपको जनजातियों के बारे में भी बताऊंगी, ठीक है, जहां हम जनजाति और जाति दोनों के बारे में। तो कालबेलिया जाति, कामड़ जाति जो नृत्य भी करती है और गीत भी गाती है, ठीक है, तो इनके बारे में हम बात करेंगे। यहाँ बस आप इतना जानिए कि कुछ व्यावसायिक जो जातियां हैं वो संगीत के रूप में व्यवसाय को अपनाती हैं, जिसमें ढोली है, मिरासी है, लंगा है और भाट, राव, जोगी, कामड़ जाति, भोपे, भवाई, कालबेलिया, ये सभी ऐसी जातियां हैं।
तीसरे नंबर पर ऐसे गीत आते हैं, हमने पहले नंबर पर जन सामान्य के लोकगीत देखे, उसके बाद व्यवसायिक जातियों के लोकगीत जो कि अनेक जातियों के द्वारा गाए जा रहे हैं। तीसरा है क्षेत्रीय रंग प्रधान गीत, यानी क्षेत्र का प्रभाव जो है उन गीतों पर पड़ रहा है। यहाँ पर यदि हम देखें तो तीन भागों में हम इसको बांट सकते हैं। पहला है मरुस्थलीय क्षेत्र के गीत, जो राजस्थान का पश्चिमी भाग है, वहाँ पर गाए जाने वाले गीत, ठीक है, जिसमें बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर ये सभी मरुस्थलीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर जो है गीत जो है वो अलग तरीके के गाए जाते हैं, ठीक है। और जो कि यहाँ का जैसा वातावरण है उसकी वजह से यहाँ के लोकगीत जो है वो बहुत ज्यादा ऊँचे स्वर में होते हैं, लंबी जो है इनकी धुन होती है और बहुत अधिक जो है वो स्वर जो विस्तार होता है इनका बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। बहुत तेज गति से यदि गाए जाते हैं तो समझ लीजिए कि ये मरुस्थलीय क्षेत्र के गीत हैं। नेक्स्ट देखिए मैदानी क्षेत्र के गीत। तो जो मैदानी क्षेत्र के गीत होते हैं इनमें जो थोड़ी सी खास बात क्या होती है कि इनमें आपको क्या मिलेगा, एक तो भक्ति रस जो है, श्रृंगार रस जो है वो आपको इन गीतों में देखने को मिलेगा। और अक्सर यहाँ पर गीत जो हैं वो ज्यादातर भक्ति गीत ही होते हैं, श्री कृष्ण भगवान के, राम के जो गाने हैं वो आपको इस क्षेत्र में मिलेंगे। तीसरा जो है पर्वतीय क्षेत्र के गीत। तो पर्वतीय क्षेत्र के गीत जिसमें हमने एक गीत की बात तो की थी, हम सीड़ो गीत, ठीक है, जन सामान्य के गीतों में हमने पढ़ा था, जो कि उत्तरी मेवाड़ जो है जहाँ के भील वो हम सीड़ो गीत जो है गाते हैं, जहाँ स्त्री पुरुष जो है वो मिलकर उस गीत को गाएँगे। इसके अलावा पर्वतीय क्षेत्र में यदि हम देखें तो यहाँ पर पटेलिया, बीछियो, लालर, माछर, नोकीला और थारी, ऊंटारी असवारी, नावरी असवारी, शिकार, ये गीत जो है वो भी गाए जाते हैं। इन जो यहाँ पर जो गीत होते हैं उनकी जो धुन होती है वो बहुत सिंपल होती है और कम स्वर वाली होती है, बजाय मरुस्थलीय क्षेत्र के गीतों के। मरुस्थलीय क्षेत्र के गीत तो बहुत ज्यादा ऊँचे स्वर में होते हैं, बहुत लंबी धुन होती है उनकी, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको नोट्स में पढ़ते हैं। मरुस्थलीय गीत, यह गीत जो है वो ऊँचे स्वर और लंबी धुन वाले होते हैं और इसमें स्वर का विस्तार जो है वो बहुत अधिक होता है, ठीक है। तो आपको ये समझ में आया होगा। तो इसमें जो एग्जाम्पल हैं देखिए, कुरंजा है, पीपली है, रतनाड़ो है, केवड़ा है, ये बहुत ज्यादा ऊँचे स्वर में गाए जाने वाले गीत हैं। जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर और जोधपुर में ये मरुस्थलीय गीत गाए जाते हैं। तो यहाँ पर जो है वो कामण, भोपे, लंगा, मिरासी जो है वो जातियाँ यहाँ गीत गाती हैं।
नेक्स्ट देखें मैदानी क्षेत्रों के गीत। मैदानी क्षेत्र कौन सा? जो जयपुर है, कोटा है, अलवर है, भरतपुर है और धौलपुर, ये जो क्षेत्र है ये मैदानी क्षेत्र के अंतर्गत आएगा। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि यहाँ पर जो भक्ति गीत हैं वो आपको बहुत ज्यादा मिलेंगे। तीसरे नंबर पर है पर्वतीय क्षेत्रों के लोकगीत, तो जिसमें बीछियो, लालर, पटेलिया, माछर, नोकीला, थारी ऊंटारी, आसवारी, शिकार, ये सभी गीत जो हैं यहाँ आपको मिलेंगे राजस्थान के दक्षिणी पहाड़ी प्रदेश में, जिसमें उदयपुर आ जाएगा, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, सिरोही, ये सभी क्षेत्र जो है वह इसके अंतर्गत आ जाता है। और मेवाड़ के जो भील हैं उनका जो प्रसिद्ध गीत है हम सीड़ो, वह भी इसी क्षेत्र के अंतर्गत आएगा। तो यहाँ पर सामूहिक लोकगीतों का जो है वो अधिक प्रचार रहा है। नेक्स्ट देखिए राजस्थान की लोकगीत गायक और वादक जातियां। तो ऐसी जातियां जिनके बारे में हम नाम जो है वह सुन चुके हैं, तो उनके बारे में ही अब हम देखने वाले हैं। सबसे पहले है कामड़ जाति। तो कामड़ जाति जो है कहाँ की है? राजस्थान के यदि मैप के बात करें तो यहाँ जो मरुस्थलीय भाग है वहां पर कामड़ जाति जो है वो निवास करती है। ठीक है, हमने अभी देखा था कि मरुस्थलीय क्षेत्र में जो गीत गाए जाते हैं उसमें एक जाति है कामड़। तो कामड़ जाति नृत्य भी करती है और गायन भी करती है। ये तेरह ताली नृत्य करने में सबसे निपुण है। एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, कौन सी जाति है जो कि तेरह ताली नृत्य में निपुण है? तो ये गाती भी है और ये नृत्य भी करती है। डीडवाना व कलवाड़ के कामड़ रुणीचा रामदेव जी के गीत गाए जाते हैं। तो कामड़ जाति जो है वो सबसे ज्यादा रामदेव जी के भजन गाते हैं और गीत गाते हैं। मुख्य रूप से इनका वाद्य यंत्र जो है वो तंदूरा होता है और चिकारा जो होता है, चिकारे वाद्य यंत्र का प्रयोग ये लोग करते हैं। यहाँ हमें क्या याद रखना है, कामड़ जाति जो है वह तेरह ताली नृत्य और गायन में निपुण है। दूसरा, रामदेव जी के गीत जो है वो इनके द्वारा गाए जाते हैं और उसके साथ ही तंदूरा और चिकारा वाद्य यंत्र ये प्रयोग में लेते हैं। ठीक है, ये आपको याद हो गया होगा। नेक्स्ट देखिए भवई जाति। भवई जाति, इस जाति की उत्पत्ति केकड़ी अजमेर नामक स्थान से नागाजी जाट द्वारा मानी जाती है। तो ये जो है जाति कहाँ की है, कहाँ इसका विकास हुआ है? इसका केकड़ी अजमेर नामक स्थान से इसका विकास होता है नागाजी भाट द्वारा। इनके नृत्य गीत के बिना नहीं होते हैं, यानी कि ये भी ऐसी जाति है जो कि नृत्य और गायन दोनों में ही निपुण है। कौन सी जाति? भवई जाति।
अगला देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसके बारे में एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा भी गया है, कालबेलिया जाति। ये सांप पालने वाली जाति है, ठीक है, और इनका प्रमुख वाद्य यंत्र जो है वो पुंगी है और खंजरी है। वाद्य यंत्रों की बात जो है वो हम बाद में करेंगे कि पुंगी जो है वह किससे बनी होती है, कैसा वाद्य यंत्र है, ठीक है। यहाँ पर आप ये जानिए कि कालबेलिया का जो प्रमुख वाद्य यंत्र है वह पुंगी है और खंजरी है, और इसकी जो प्रसिद्ध नृत्यांगना है वह है गुलाबो सपेरा। नेक्स्ट देखें पातुर। पातुर जो है वो जोधपुर, नागौर, पाली आदि क्षेत्रों में ये जो जाति है वो निवास करती है और इस जाति का तो व्यवसाय जो है वो नाचना और गाना है। अभी जो हम देख रहे हैं जातियां वो सभी जो है वो व्यवसायिक जातियां हैं, ठीक है। व्यवसाय के लिए ही वो संगीत का कार्य करती हैं, नाचना और गाना दोनों ही कार्य इनके द्वारा होते हैं। स्त्री को यहाँ पर पातुर कहा जाता है और पुरुष को जागरी कहते हैं। ये एग्जाम में जो है वो पूछा जा सकता है, ठीक है। पातुर जाति जो है, जिसमें पातुर जो है वह किसको कहते हैं, स्त्री को कहते हैं और पुरुष को वहां पर जागरी कहते हैं, और नाचना और गाना जो है वो इसका पेशा है। अगला देखिए लंगा जाति। तो लंगा जाति जो है वह भी राजस्थान का यदि यदि भौगोलिक रूप देखें तो ये भी जैसलमेर, बीकानेर और बाड़मेर इसी क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है। तो जैसलमेर में ये लंगा जाति जो है वो बहुतायत पाई जाती है। ये लोग कामायचा जो वाद्य यंत्र है वो बजाते हैं और अभी भी ये मांड गायकी को जीवित रखे हुए हैं। तो राजस्थान की मांड गायकी जो कि बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। तो जो सुविख्यात मांड गायिका हैं पद्मश्री अल्लाह जिलाई बाई, ठीक है, उन्होंने गाना गाया है पधारो मारे देश, जो कि पर्यटकों के लिए एक खुला निमंत्रण है, ठीक है। और कई बार आपने जो है वो टीवी में, न्यूज़पेपर में जो है वो सुना भी होगा। तो यहाँ पर अगर विभिन्न क्षेत्रों में कुछ अंतर के साथ मांड के अनेक प्रकार जो हैं वह भी देखने को मिलते हैं। जैसे उदयपुर की मांड है, जोधपुर की मांड है, जयपुर बीकानेर की मांड है, जैसलमेर की मांड है। तो यहाँ पर लंगा जाति जो है वो विशेष तौर पर जैसलमेर में पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए मिरासी जाति। तो मिरासी जाति जो है वो कहाँ की है? मारवाड़ क्षेत्र की है। अधिकतर जयपुर, अलवर, मारवाड़ और जैसलमेर क्षेत्र में निवास करती है। तो यहाँ पर जयपुर और अलवर का क्यों नाम आया? क्योंकि इनका जो पेशा है वह है गायन का, ठीक है। तो एक क्षेत्र के जो कुछ लोग हैं वो यहाँ पर पश्चिमी क्षेत्र से अलवर जयपुर साइड में चले गए। अलवर के मिरासी मेवाती कहलाते हैं। तो कुछ जो मिरासी जाति हैं वो अलवर क्षेत्र में आकर रहने लगी, तो इनको भी मेवाती कहा जाने लगा, ठीक है। सारंगी वादन जो है इनका प्रमुख पेशा है।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो जाति है वह है डोम या ड्रम। अब ये जो जाति है ये मुस्लिम धर्म को मानने वाली जाति है। तो इसमें बस आप यही याद रखिए कि मुस्लिम धर्म को मानने वाली जाति का क्या नाम है, डोम या ड्रम, और भाटों से उत्पन्न ये मानी जाती है, ठीक है। और ये लोग भी गीत जो है वह गाते हैं। नेक्स्ट देखें सरगणा जाति। अब देखिए कच्ची घोड़ी नृत्य जो है वो एक व्यवसायिक नृत्य है, ठीक है। तो कच्ची घोड़ी नृत्य में ये लोग प्रवीण होते हैं। कौन सी? सरगणा जाति। तो हम यहाँ पर नृत्य जब पढ़ेंगे तब वहां पर भी आपके ये चीज आएगी कि कच्ची घोड़ी नृत्य जो है वह एक व्यवसायिक नृत्य है और इसको कौन करता है? सरगणा जाति के लोग करते हैं। उसके बाद देखिए कानजुगरी जाति। तो अधिकांशतः मारवाड़ में पाए जाने वाले लोग कानजुगरी जाति कहलाते हैं। रावण हत्ता वाद्य यंत्र का ये प्रयोग करते हैं और उसके बाद इस वाद्य यंत्र को बजाते हुए ये गीत गाते हैं। तो बिल्कुल आप परेशान मत हो कि ये रावण हत्ता वाद्य यंत्र जो है वो क्या होता है। यहाँ हम जब बात करेंगे वाद्य यंत्रों की तब आपको मैं ये दिखा दूंगी। नेक्स्ट देखिए जोगी जाति। नाथ संप्रदाय को मानने वाले लोग या जो जाति है वह जोगी जाति कहलाती है। और ये जो जाति है ये टोंक, बीकानेर, जोधपुर, अलवर और शेखावटी क्षेत्र में पाई जाती है। इनका जो प्रमुख वाद्य यंत्र है वो है सारंगी। ढोली जाति। ढोली जाति जो कि नाम से ही प्रसिद्ध है, ढोल बजाने वाली जाति को ढोली जाति कहा जाता है। तो हम देखते हैं कि कोई होली के अवसर पर ही देखते हैं कि लोग जो है वो ढोल बजाने वाले को बुलाते हैं, ठीक है। तो ये लोग ढोली जाति से ही संबंधित रहते हैं। ये जाति ढोल बजाने के कारण ढोली कहलाई। अलग-अलग क्षेत्रों में इन्हें दमामी व जावड़ भी कहते हैं। तो याद रखिएगा ढोली जाति को दमामी और जावड़ भी कहते हैं अलग-अलग क्षेत्रों में। इसका काम जो है वो ढोल बजाना होता है। डाडी जाति जो कि मांगड़िया जाति है, तो बांगड़िया जाति जो है इस नाम से संबोधित किया जाता है, ठीक है। और इसका जो वास्तविक नाम है वो डांडी जाति है, ये भी याद रखें। मारवाड़ के थार में मुख्य रूप से मांगड़ियार जाति के नाम से जाने जाते हैं। ढोला मारू प्रसिद्ध लोकगीत के रचयिता जो है वो यहीं से माने जाते हैं। तो हमने जब जन सामान्य के लोकगीत पढ़े थे जिसमें ढोला मारू जो है वह गीत पढ़ा था, जो कि एक प्रेम कथा जो है उस पर ही आधारित है, ठीक है। तो ढोला मारू प्रसिद्ध लोकगीत के रचयिता जो है वो यहीं से माने जाते हैं, मांगड़ियार जाति से। डाणी जाति जो है वो कम बोला जाता है, अधिकतर आप ये सुनेंगे मांगड़ियार जाति, ठीक है। ये नाम जो है वो पॉपुलर है और एग्जाम में भी अक्सर यही नाम जो है वो आता भी है।
उसके बाद देखें भोपा जाति। भोपा जाति जो कि लोक देवी देवताओं के ही गायन करते हैं। तो लोक देवी देवताओं के भोपे देवताओं की स्तुति, गायन और वादन के साथ करते हैं। तो गाते भी हैं ये और उसका वादन भी करते हैं, साथ में ये जो वाद्य यंत्र है उसका प्रयोग करते हैं। तो हमने देखा था कि पाबू जी के जो भोपे हैं वो रावण हत्ता वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं। एग्जाम में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। रामदेव जी के भोपे जो हैं वो तंदूरा वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं। वहीं भैरू जी के जो भोपे हैं वो मशक का बाजा बजाते हैं। ये आप ध्यान में रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है भोपा जाति के बारे में कि पाबू जी के भोपे जो हैं वो रावण हत्ता वाद्य यंत्र प्रयोग करते हैं, रामदेव जी के भोपे तंदूरा वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं और भैरव जी के भोपे मसक का बाजा बजाते हैं। अगली जाति है सांसी या कंजर, ठीक है, कंजर जाति जो है तो इसके नाम से जो है वो आप जान गए होंगे कि ये कौन सी जाति की बात हो रही है। अजमेर के पास निवास करती है ये जाति, ये घुमंतु जाति है, यानी कि एक जगह जो है वो नहीं रहती है, यहाँ पर कुछ दिन जो है वह अपना डेरा जमा के रखती है, फिर यहाँ कार्य पूरा हो जाता है, फिर वो दूसरे जगह चली जाती है। तो ये घुमंतु प्रवृत्ति की जाति है। और हाड़ौती क्षेत्र जो है कोटा बूंदी झालावाड़, यहाँ की जो महिलाएं हैं यानी कंजर जाति की जो महिलाएं हैं वे चक्री नृत्य करती हैं। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। पूछा जाता है कई बार एग्जाम में कि कौन सी जाति की महिलाएं जो हैं वो चक्री नृत्य करती हैं, तो कंजर जाति की महिलाएं चक्री नृत्य करती हैं और नृत्य के साथ जो है वो गायन होता ही है। नेक्स्ट देखिए रावल जाति। रावल जाति जो है वो रम्मत ख्याल का प्रदर्शन करती है। और ख्याल के बारे में तो मैंने आपको बताया था कि ख्याल क्या होते हैं। ख्याल जो है एक फारसी भाषा का शब्द है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है विचार करना, सोचना, कल्पना करना, ठीक है। तो ख्याल जो है वो तबले के साथ में गाया जाता है। तो रम्मत ख्याल का प्रदर्शन कौन करता है? रावल जाति करती है। अगली है कलावंत जाति। अपना संबंध तानसेन वंश से ये जोड़ते हैं। इस जाति के लोग गायन और वादन में निपुण हैं। जयपुर का जो डागर घराना है वो इसी से संबंधित है, कलावंत जाति से। और डागर घराना के बारे में मैंने आपको बहुत अच्छे से बता दिया था। तो ये कुछ ऐसी जातियां थी जो कि गायन जो है वो करती हैं और उसके साथ नृत्य करने में भी निपुण हैं, ठीक है, इनको याद रखें।